नमस्कार, आज हम हिंदी भाषा की छठी कक्षा की पाठ्य पुस्तक GYAN SAGAR के पाठ आठ नजानू कवि बना के अभ्यास के प्रश्न करेंगे। इस पाठ का अध्ययन हम अपनी पिछली वीडियो में कर चुके हैं। यदि किस, किसी बच्चे ने वह वीडियो नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर उस वीडियो को देख लें ताकि आपको सभी प्रश्न अच्छे से समझ में आ जाएं। और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको यह वीडियो कैसा लगा। तो हमारा पहला प्रश्न है पाठ में से, नजानू क्या कहना चाहता था, क्या उसकी इच्छा पूरी हुई? तो उत्तर देखते हैं इसका। नजानू कविता कहना चाहता था, उसकी यह इच्छा पूरी तो हुई पर उसे बदले में उठक बैठक लगानी पड़ी। अगला प्रश्न, गुलदस्ता नजानू को कविता सिखाने से पहले क्या परखना चाहता था? तो उत्तर है इसका, गुलदस्ता नजानू को कविता सिखाने से पहले यह परखना चाहता था कि नजानू को तुक बनाना आता है या नहीं। तुक क्या होता है? तुक वाले शब्द जो होते हैं, जिनका जो अंतिम शब्द होता है, जिनका बोलने का जो लय होता है वो एक समान होता है, जैसे गीता, सीता, मीता। ठीक है, तो नजानू को तुक बनाना आता है या नहीं, क्योंकि कविता लिखने में तुक का आना जरूरी है। गुलदस्ता नजानू की इस प्रतिभा को परखना चाहता था। अगला प्रश्न, गुलदस्ता को अंततः क्यों स्वीकार करना पड़ा कि नजानू में कविता लेखन की प्रतिभा है? कि गुलदस्ता को अंततः लास्ट में अं-, यह स्वीकार क्यों करना पड़ा कि नजानू में कविता लेखन की प्रतिभा है? उत्तर देखते हैं, नजानू से अपना पीछा छुड़वाने के लिए गुलदस्ता को अंततः यह स्वीकार करना पड़ा कि नजानू में कविता लेखन की प्रतिभा है, क्योंकि गुलदस्ता जब नजानू की तुक बनाने की प्रतिभा की परख कर रहा था तब नजानू ने कुछ तुक तो बनाए परंतु उनका कोई अर्थ नहीं था। कि नजानू ने ऐसे तुक बनाए जिनका कोई अर्थ ही नहीं था, बावजूद इसके नजानू ये मानने को तैयार नहीं था। और अगर गुलदस्ता उसे कहता भी था कि ये तुक आपके सही नहीं बन रहे हैं तो वह यह मानता ही नहीं था। और इस तरह से फिर उस गुलदस्ता, गुलदस्ता ने पीछा छुड़वाने के लिए यह स्वीकार कर लिया कि अच्छा भाई, तुम में कविता लेखन की प्रतिभा है।
जब नजानू ने जानू और सुस्त राम पर कविताएं सुनाई तो उन्होंने क्या कहा और क्यों? तो उत्तर देखते हैं। जब नजानू ने जानू पर कविता सुनाई तो चिढ़ते हुए जानू ने नजानू से कहा, मैं मोटर की छत पर कब कूदा? तुक मिलाने के लिए मेरे बारे में तुम झूठी बातें कहोगे? और सुस्त राम ने नाराज होते हुए कहा, झूठ, सफ़ेद झूठ, मेरी जेब में कोई सेब नहीं है, लो देख लो। अगला प्रश्न है हमारा पांचवा प्रश्न, नीचे दिए गए कथन किसने किससे कहे? तो कथन देखते हैं, यह इसी पाठ में से आए हुए हैं। आओ हम लोग नदी पहाड़ खेलेंगे, तो यह कथन छोटू ने नजानू से कहा था। अगला कथन है, अच्छा छड़ी की तुक बताओ, यह कथन गुलदस्ता ने नजानू से कहा। किसके बारे में है तुम्हारी कविताएं? मोटू ने नजानू से कहा। तुम्हें मेरी कविताएं अच्छी लगी? नजानू ने सभी बच्चों से कहा। अगला प्रश्न, छठा प्रश्न, पाठ के आधार पर नीचे कुछ कथन दिए गए हैं, उनके सामने हाँ अथवा नहीं लिखिए। पहला कथन देखते हैं, बच्चे नजानू को खेलने के लिए नहीं बुलाते? तो इसका उत्तर है नहीं, वो तो बुलाते थे, तो ये गलत कथन है, तो नहीं आएगा। नजानू का मन खेल में नहीं लगता था? हाँ। नजानू एक बड़ा गायक बनना चाहता था? नहीं। नजानू ने उठक बैठक लगाई? हाँ। अंत में सारे बच्चे नजानू से कविता बनाना सीखना चाहते थे? तो इसका उत्तर है हाँ। तो आगे हमारा प्रश्न है बातचीत के लिए, जिसे हम इस कॉपी में से करेंगे। आपको क्या क्या करना अच्छा लगता है? पहला प्रश्न है हमारा, इसका उत्तर देखते हैं। मुझे पढ़ना, खाना बनाना, चित्रकारी करना, नृत्य करना, नई नई कहानियाँ सुनना और घूमना अच्छा लगता है। इस प्रश्न का उत्तर आप खुद भी दे सकते हैं, क्योंकि आपको इस बताना है कि आपको क्या-क्या करना अच्छा लगता है। अगला प्रश्न, आप बड़े होकर क्या बनना चाहते हैं और क्यों? तो उत्तर है, मैं बड़े होकर शिक्षिका बनना चाहती हूँ, क्योंकि एक शिक्षक देश के उज्जवल भविष्य के निर्माण में अपना सहयोग दे सकता है। क्योंकि आज के समय में सभी का शिक्षित होना अत्यंत आवश्यक है, ताकि देश का विकास हो सके, उन्नति हो सके।
अगला प्रश्न, क्या कविता लिखने के लिए प्रतिभा का होना आवश्यक है और क्यों? तो उत्तर है इसका, कविता लिखने के लिए प्रतिभा का होना आवश्यक है। प्रतिभा का इंग्लिश में अर्थ होता है टैलेंट। तभी आप अर्थयुक्त कविताएँ लिख सकते हैं। अर्थयुक्त यानी कि जिनका कोई अर्थ हो, ऐसी कविताएँ आप लिख सकते हैं। इसके लिए आपको तुक बनाना आना चाहिए, साथ ही साथ नए नए शब्दों का ज्ञान भी होना चाहिए आपको, तथा परिस्थितियों की सही सही परख करने का गुण भी होना चाहिए कि आप परिस्थिति को देखते हुए, परिस्थिति को भांपते हुए अपनी कविता बना सकें। आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न अनुमान और कल्पना से संबंधित। यदि नजानू के मित्र उसके न खेलने पर नाराज हो जाते तो क्या होता? तो हम अपनी अनुमान और कल्पना के आधार पर इस प्रश्न का उत्तर देंगे। इस प्रश्न का उत्तर आप भी दे सकते हैं कि अगर नजानू के मित्र उसके ना खेलने पर अगर उससे नाराज हो जाते तो क्या होता। उत्तर है इसका, यदि नजानू के मित्र उसके न खेलने पर नाराज हो जाते तो अपने मित्रों का मन रखने के लिए शायद नजानू खेलने के लिए तैयार हो जाता और उसकी मुलाकात गुलदस्ता से न हो पाती। कि हो सकता है कि अगर ऐसा हो हो जाता कि वह उसके जो दोस्त हैं उसके ना खेलने पर अगर उससे नाराज़ हो जाते तो हो सकता है कि अपने मित्रों का दिल रखने के लिए, उन्हें खुश करने के लिए वह उनसे, उनके साथ खेलने के लिए तैयार हो जाता और शायद फिर उसकी मुलाकात जो है गुलदस्ता से ना हो पाती। अगला प्रश्न, अगर नजानू की जगह आप होते तो आप कैसी कविताएँ बन, बनाते बताइए। तो उत्तर है, अगर मैं नजानू की जगह होता तो मैं उन सभी बेजुबान प्राणियों पर कविताएँ बनाता जो बोल नहीं सकते, ताकि अपनी कविताओं के माध्यम से उनकी आवाज़ उन लोगों तक पहुंचा सकूँ जो बेजुबान प्राणियों पर अत्याचार करते हैं। और दूसरा, आज के समय में ऐसा प्रयास करना अत्यंत आवश्यक है। इस प्रश्न का उत्तर भी आप स्वयं दे सकते हैं कि अगर आप नजानू की जगह होते तो आप किस विषय पर और कैसी कविताएँ बनाते और आपका उस वह कविता बनाने का उद्देश्य क्या होता। अब हमारा जो अगला प्रश्न है, भाषा की बात से संबंधित। पाठ में आए कोई चार व्यक्तिवाचक व चार जातिवाचक संज्ञा शब्द को छांटकर लिखिए।
तो व्यक्तिवाचक संज्ञा आप जानते हैं कि व्यक्तिवाचक संज्ञा क्या होती है? जो शब्द किसी विशेष व्यक्ति या किसी विशेष वस्तु या स्थान या प्राणी के नाम का हमें बोध कराते हैं, उन्हें हम व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। तो व्यक्तिवाचक संज्ञा में हमने ये चार नाम लिखे हैं जो कविता इस पाठ में आए हुए हैं। नजानू, गुलदस्ता, मोटू, सुस्तराम। और जातिवाचक संज्ञा क्या होती है? जो शब्द किसी प्राणी, पदार्थ या समुदाय की पूरी जाति का बोध कराते हैं, उन्हें जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे कि मनुष्य, उसमें सभी मनुष्य आ जाते हैं। जैसे नर, फल फल में भी सभी फल आ जाएँगे। यहाँ पर किसी का नाम नहीं लिया गया है कि सेब, केला। अगर सेब या केला दिया होता तो वो व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आता, लेकिन फल दिया गया है तो वे जातिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आएँगे। तो हमने पाठ में से ही लिखे हैं कलाकार। कलाकार एक जातिवाचक संज्ञा है, इसमें सभी कलाकार आ जाते हैं, ना कि किसी एक कलाकार की यहाँ पर बात हो रही है। डॉक्टर, कविता, नदी। ये कविता वो वाली कविता है, कविताएँ, ठीक है, किसी लड़की का नाम नहीं है, ये कविता है यहाँ पर जो सुनाई जाती है, कविताएँ। यहाँ पर आप कविताएँ ही लिख दीजिए, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाएँगे कि ये कविता किसी लड़की का नाम तो नहीं है। अब कविताओं में यहाँ पर सभी कविताओं की बात हो रही है, यानी जातिवाचक संज्ञा। और नदी में भी सभी नदियों की बात हो रही है, ना कि किसी एक नदी की, ठीक है। अगला प्रश्न, पाठ में से कोई छह सर्वनाम शब्द छांट कर लिखिए। हमें इसी पाठ में जो सर्वनाम शब्द आए हैं उन्हें हमें लिखना है। तो सर्वनाम किसे कहते हैं? जो शब्द संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? सर्वनाम कहते हैं। जैसे राम के स्थान पर यदि हम यह, वह, राम के स्थान पर यदि हम वह, तुम का प्रयोग करते हैं तो वो क्या है? एक सर्वनाम शब्द है। तो इसमें इस पाठ में जो भी सर्वनाम शब्द आए हैं, जैसे हम, मुझे, तुम, मैंने, यह, कोई, ये सभी क्या है? सर्वनाम शब्द हैं। आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला प्रश्न जो है जीवन मूल्य से संबंधित है।
पहले हम ये कथन पढ़ते हैं। मैं बड़ा कलाकार बनना चाहता हूँ। तुम तो चित्रकारी सीख रहे थे, मैं आपकी तरह कविताएँ लिखना चाहता हूँ। अब प्रश्न देखते हैं। जीवन में कुछ बनने के लिए पहले उस विषय को सीखना जरूरी है, क्यों? कि जीवन में यदि आप कुछ बनना चाहते हैं तो हमें उस विषय को सीखना जरूरी है, क्यों? उत्तर, यह बात बिल्कुल सही है कि जीवन में कुछ बनने के लिए पहले उस विषय को सीखना जरूरी है, क्योंकि हमें सफलता तभी मिलती है जब हम अपने मन चाहे क्षेत्र में दक्षता हासिल कर लें। इसके लिए हमें उस कार्य में निपुणता प्राप्त करने के लिए कड़ी मेहनत करनी पड़ती है, बार बार अभ्यास करना पड़ता है और सही मार्गदर्शक की सहायता भी लेनी पड़ती है जो हमें सही दिशा की ओर ले जाए, जो हमें सही दिशा में ले जाए। इसलिए कहा गया है कि जीवन में कुछ करने के लिए पहले उस विषय को सीखना जरूरी है। जैसे कि मान लीजिए आप मैथ के या हिंदी के टीचर बनना चाहते हैं, किसी भी सब्जेक्ट के, पर्टिकुलर सब्जेक्ट के आप टीचर बनना चाहते हैं, तो आपको उस विषय का ज्ञान होना चाहिए, तभी आप उस विषय को अच्छे से बच्चों को समझा पाएंगे। तो उसी प्रकार किसी भी कार्य को सीखने के लिए, किसी भी कुछ भी बनने के लिए हमें उस विषय का ज्ञान होना आवश्यक है, उस विषय को हमें सीखना जरूरी है। अगला प्रश्न, हमें कुछ भी नया सीखने के लिए किन गुणों को अपनाना चाहिए? तो उत्तर है, कुछ भी नया सीखने के लिए नम्रतापूर्वक अपने शिक्षक या मार्गदर्शक के प्रति समर्पण की भावना होनी चाहिए। हमें दृढ़ संकल्प लेना चाहिए कि उस कार्य को सीखने के लिए हमें दृढ़ संकल्प होना चाहिए, जुझारू प्रवृत्ति वाला बनना चाहिए, जिसमें जानने की इच्छा हो, हर मतलब कि आगे क्या होने वाला है या ये सब जानने की इच्छा हो। कड़ी मेहनत करनी चाहिए और मेहनत भी ज़रूरी है। मुश्किलों के सामने हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। कभी भी कोई भी मुश्किल आ जाए तो हमें धैर्य नहीं खोना चाहिए, हिम्मत नहीं हारनी चाहिए और कभी भी अपनी सफलता पर अभिमान नहीं करना चाहिए। और यदि हमें जब सफलता मिल जाए तो हमें कभी भी घमंड नहीं करना चाहिए, अभिमान नहीं करना चाहिए।
और इन सभी गुणों को अपनाकर ही हम कुछ भी नया सीखने में दक्षता हासिल कर सकते हैं। आशा करती हूँ बच्चों आपको यह पाठ के प्रश्न अच्छे से समझ में आ गए होंगे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।